जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका स्वागत है। इन पांच लोगों के गलती से भी पैर मत छूना, बन जाएंगे पाप के भागीदार और आप हो जाएंगे बर्बाद। भारतीय संस्कृति में बड़े बुजुर्गों के पैर छूने की महान परंपरा है और ऐसा करना शिष्टाचार और दूसरों का सम्मान करने का प्रतीक होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वैदिक शास्त्रों में कुछ लोगों के पैर छूना वर्जित माना गया है? ऐसा करने पर पाप लगता है और अशुभ फलों का भागीदार बनना पड़ता है। आइए जानते हैं कि किन लोगों के और किन जगहों पर पैर नहीं छूने चाहिए। तो उनमें सबसे पहले जो आते हैं वो है मंदिर में आपको किसी के भी पैर नहीं छूने चाहिए। अगर आप मंदिर में पूजा करने गए हुए हों तो वहाँ पर आपको कोई भी सम्मानित व्यक्ति या फिर बड़ा बुजुर्ग मिल जाता है तो आप उनके पैर हरगिज़ ना छुएं। इसकी वजह यह है कि मंदिर में भगवान से बड़ा कोई व्यक्ति नहीं होता। ऐसे में भगवान के सामने किसी मनुष्य के पैर छूना ईश्वर और मंदिर दोनों का अपमान माना जाता है। दूसरे हैं कि सोए हुए व्यक्ति के चरण स्पर्श भी नहीं करने चाहिए। अगर कोई व्यक्ति सो रहा है या फिर लेटा हुआ हो तो उसके बिल्कुल भी पैर नहीं छूने चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से उस व्यक्ति की उम्र घट जाती है। वैदिक शास्त्रों के मुताबिक केवल मृत व्यक्ति के ही लेटे हुए अवस्था में पैर छुए जा सकते हैं और किसी के भी नहीं। इसलिए आपको ऐसी गलती करने से हमेशा ही बचना चाहिए। तीसरे वो लोग होते हैं जो कि शमशान से लौट रहे होते हैं, उनके भी पैर आपको छूने से बचना चाहिए। किसी के अंतिम संस्कार में शामिल होकर लौटे हुए किसी बड़े बुजुर्ग के पैर बिल्कुल भी नहीं छूने चाहिए। असल में क्रियाक्रम में शामिल होकर के लौटने की वजह से वह व्यक्ति अशुद्ध होता है, लिहाजा उसके चरण स्पर्श करने से बचना चाहिए। जब वह स्नान कर ले तो उसके बाद ही आप पैर छुएं और तभी पैर छुए जा सकते हैं। उसके बाद आते हैं कि पत्नी के भी पैर आपको नहीं छूने चाहिए। शास्त्रों में कहा गया है कि पत्नी को अपने पति के चरण स्पर्श करना चाहिए। यही सिद्धांत और यही कहा भी गया है। ऐसा करने से परिवार का सौभाग्य बढ़ता है, लेकिन पति को भूल करके भी पत्नी के पैर नहीं छूने चाहिए। ऐसा करने से परिवार पर संकट के बादल छाने लगते हैं, साथ ही कंगाली परिवार में अपना डेरा जमाने लगती है। इसके बाद आता है कि बेटियों से भी पैर नहीं छुआने चाहिए। धार्मिक विद्वानों के मुताबिक किसी भी पिता को अपनी बेटी, भतीजी, नातिन या फिर पोती से पैर नहीं छुआने चाहिए। ये सब देवियों का बाल रूप होती हैं। आपने देखा भी होगा कि नवरात्रों के दौरान इनको कंचकों के रूप में पूजा जाता है, जो कि भारतीय संस्कृति में बेहद ही पूजनीय कही गई हैं। और ऐसे में अगर आप उनसे अपने चरण स्पर्श करवाएंगे या उनको चरण स्पर्श करने की अनुमति देते हैं तो आप भी पाप के भागीदार बन जाते हैं। ये जानकारी यहीं तक ही। उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। और अब आप आगे से इन पांच लोगों के पैर हरगिज़ भी नहीं छुएंगे। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ में। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।